आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक monitor जो कि आप अपने office work और अपने personal work दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं उसके हम unboxing करेंगे और उसका एक first impression और review देंगे देखते रहे हैं आज हम आपके लिए लेकर आये हैं HP का M27FWA monitor ये एक 27 inch diagonal full HD monitor है HP इसका brand है और अगर आप देखेंगे तो इसमें AMD FreeSync भी available है ये दिख रहा है आपको मैं उपर दिखा देता हूँ ये दिखें AMD FreeSync इसके बाकी features के बारे में हम इसे unbox करने के बाद आपको बताएंगे हमने cable इसकी यहाँ से tape काटी है उसके बाद हम इसे ऐसे रख देते हैं अभी मैं आपको box का content दिखा रहा हूँ ये इसका adapter है power adapter ये HDMI cable है ये इसमें इसके manuals और warranty cards है ये इसमें देखें तो इसमें ये cable है और ये देखें तो इसमें ये देखना पड़ेगा इसमें ये क्या है looks like a stand ये stand है अब हम इसमें से ये ये चीज़े निकाल देते हैं और ये जो आप देख रहे हैं ये है monitor monitor को हम इस box में से निकालेंगे और फिर देखेंगे कि ये कैसा लगता है देखने में कुछ इस तरीके से box में आया है इसे निकालने के लिए कुछ नहीं, हम इसे यहाँ से इस तरीके से पुल करेंगे, ऐसे और ये हम इस तरीके से ऐसे निकाल देंगे, ये हम इसे साइड में अख लेते हैं और बॉक्स को हटा देते हैं, सबसे पहले हम इस monitor को assemble करेंगे और उसके बाद इसका first impression आपको देंगे Assemble करने के लिए मैंने यह stand निकाल लिया है और अच्छा इसमें एक और यह stand था यह bottom stand होगा जो उसमें साथ में डबे में था तो यह मैंने दोनों चीजे निकाल ली हैं मैं इनमें इस तरीके से इनमें से यह अलग कर लेता हूँ यह एक piece है इसका अब यह भी अलग कर लेते हैं यह देखें कि दूसरा piece है एक यह था यह कुछ इस तरीके से सेट होएंगे इसमें देखेंगे तो यह बहुत अच्छा इसमें mechanism दिया है तो यह देखें यह इसमें आपको इसमें इस तरीके से इसे tight कर सकते हैं अब हम इसे तो यह देखें इस तरीके से इसमें ऐसे जाएगा अब फिर यह इसमें हम इसे ऐसे tight कर लेते हैं यह tight हो जाया है that's it अब हम यह monitor इसमें से निकाल लेते हैं यह देखें काफ़ श्लिम है देखें यह मैं इसको अभी polybag पर ही रख लेता हूं तो यह जो है इसमें यह इसका stand जाएगा I think मुझे इसका पहले यह निकाल लेना चाहिए नीचे वाला पार्ट इस तरीके से फिर इसको इस तरीके से इसमें मैंने fix कर दिया यह तो हो गया इसका set इसका कोई use नहीं है इसमें मुझे तो कुछ दिखने रहा है use इसमें I don't know इसका क्या use है maybe cable route करने के लिए हो सकता है इसका use अब मैं इसमें यह इसका नीचे वाला पार्ट लगा देता हूं यह लगा इसका part stand it up मैंने इस monitor को connect कर दिया है अपने laptop से और यह देखिए इस तरीके से दिख रहा है connect होने के बाद अभी मैंने इस monitor में 4K stock footage चलाई है जो मुझे काफी अच्छी लग रही है देखने में पट इसमें एक limitation है वो limitation है कि यह 27 inch की screen है और इसका resolution है वो है full HD so full HD resolution अगर आप इतने पास से देखेंगे इतनी बड़ी screen में तो pixelated कहीं ना कहीं लगेगा हालकि यह footage काफी अच्छी लग रही है but I think resolution इसके लिए कम है यह कम से कम एक 2K screen होनी चाहिए थी इस size के साब से पट इसका जो color reproduction है वो बहुत ही शांदार है अगर आप देख रहे हैं तो इसमें दिखता है आपको यह i safe certified है इसमें integrated speakers है यह ocean bound plastic से बना हुआ है इसका जो color gamut है वो 99% sRGB है त्यानि की color reproduction अच्छा है इसमें integrated cable management जो पीछे में आपको दिखाया था पहले वो cable management के लिए ही है इसे मैं भी use नहीं कर रहा हूं full HD इसका resolution है three sided इसका यह borderless यह borderless है तीन sides है one two and three basically वहुत thin bezel है इसकी और साथ में आपको मिलता है इसमें AMD radion free sync तो यह इसके है specifications तो यह इसमें ports है यह HDMI ports है दो यह इसमें VJ port है यह headset के लिए यह speakers के लिए और यह power port और यह lock के लिए यह पीछे दो speakers है एक इधर है और एक इसमें इधर है तो यह है इसका back side तो अभी आपको मैंने दिखाया HP का M27 FWA monitor look wise a monitor बहुत ही amazing है bezels बहुत thin है एक drawback वो यह है कि जो screen resolution है इस screen size के हिसाब से कम है दूसरा drawback इसका यह है कि इसके आप height adjust नहीं कर सकते हैं that is the second drawback तीसरा drawback यह है कि इसका आप vertically align करके use नहीं कर सकते यह भी एक इसका drawback है अलावा यह देखने में और color reproduction में बहुत अच्छा है यानि कि अगर आप content creator हो color grading कर रहे हो या photos पे काम कर रहे हो Photoshop पे तो close to real आपको color से reproduce करके दिखाएगा क्योंकि इसका जो color gamut है वो sRGB का 99% है जो काफी अच्छा है तो यह इसके positives हैं उसके अलावा connectivity देखें तो दो HDMI ports मिलते हैं integrated speakers मिलते हैं वो भी अच्छा है VGA port भी है अगर आप पुराने style से connect करना चाहते हो अपने laptop को इस monitor से या फिर desktop को इस monitor से वो भी कर सकते हैं आप तो यह था HP का monitor अगर आपको यह अच्छा लगा हो तो आप इसे purchase कर सकते हैं इसका link में आपको description में दे दूगा अगर description में link ना हो तो आप online search करके भी इसे मंगा सकते हैं अगर आपको यह video भी अच्छा लगा हो तो like करिए, subscribe करिए, bell icon को click करिए और share करिए आपकी एक एक like, share, comment हमें सहायता करता है अपने channel को grow करने में तो हमारी मदद करते रहे हैं नमस्कार